लाइव क्लास के साथ स्टार्ट करते हैं। अप्रोक्सीमेटली 50 MCQs मैं आज आपके पास लेके आया हूं। जीके के अंदर करंट अफेयर्स की अगर मैं बात करूं, स्टैटिक जीके की अगर मैं बात करूं, उसमें 50 MCQs बहुत होते हैं। आपको अगर आज 50 50 MCQs जो मैं करवा रहा हूं तो हाईली हाईली चांसेस है उसमें से दो तीन आपके पास MCQs, एटलीस्ट इतनी परसेंटेज ऑफ सक्सेस हम लेके चलते हैं, दो तीन MCQs आपके पास देखने को मिलेंगे CUET 2023 के एग्जैक्ट पेपर के अंदर। एक बार सुन पा रहे हो तो थम्स अप करो। और एक करंट अफेयर्स ना ही सिर्फ CUET के लिए, IPU-CET या for that matter of fact Symbiosis, जहां जहां पे आपके पास करंट अफेयर्स आता है वहां पे आपको ये पर्टिकुलर क्लास काफी हेल्प करने वाली है। गुड मॉर्निंग गंगा, हर्षपाल, बहुत प्यारे प्यारे बच्चे हैं यार, जुड़ गए। स्टार्ट करते हैं without any delay, let's start. Question number one के साथ स्टार्ट करते हैं। पहले तो मैं आपको समझा देता हूं सभी स्टूडेंट्स को, ये दिख रहा है, एक बार बता दो। Good morning, good morning, good morning. Sir physics chemistry नहीं है तो क्या सिलेक्शन नहीं होगा? ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। वन लैंग्वेज वन डोमेन और वन General Test के बेसिस पे हो जाएगा। सिर्फ दो तीन सर, यस। देखो ना, हर रोज जो लाइव क्लास कंडक्ट करवाई जा रही है, अब आप ये भी देखो, हर रोज अगर हम पचास क्वेश्चन करेंगे, हर रोज में से दो तीन दो तीन आ जाएंगे तो दस दिन में तो हमारी पूरी जीके खत्म हो जाएगी। तो दो तीन is also a very very good number. Yes, good morning, good morning, hello everyone, बहुत बढ़िया। संकेत, श्रेया, विक्रांत, सत्येंद्र, बहुत बढ़िया यार। अपने आप को टेस्ट करना, जो जो आज मैं लेकर आया हूं आपके पास, मजा आ जाएगा अपने आप को टेस्ट करना शुरू करना। CUET 2023 का General Test के अंदर ये जो करंट अफेयर्स है उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आज मैं आपके पास लेके आया हूं। 50 MCQs करेंगे ट्राई करने का। अनमोल, सभी अपने फ्रेंड्स को जोड़ लो, सेशन को सारे लाइक कर दो ताकि आपके पास लाइक्ड वीडियोस में ये लाइव क्लास सेव हो जाए और इन इन फ्यूचर भी आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। हर रोज सुबह आठ बजे ये स्केड्यूल है, सिक्स्थ अप्रैल का स्केड्यूल है ये। हर रोज सुबह आठ बजे हम मिल रहे हैं जनरल अवेयरनेस करंट अफेयर्स की लाइव क्लास के अंदर, General Test के अंदर जो आपको काम आने वाली है। टेन ए एम हम मिल रहे हैं, आज तो मस्त हो जाएगा। यस संकेत, आज मस्त हो जाएगा। हाय हर्ष, कैसे हो आप? टेन ए एम हम मिल रहे हैं इंग्लिश लैंग्वेज के लिए, इलेवन ए एम हम मिल रहे हैं हिंदी लैंग्वेज के लिए, इलेवन ए एम और ट्वेल्व पी एम आपकी फिर जितने भी कॉमर्स के स्टूडेंट्स हैं, इलेवन ए एम आपकी फिजिकल एजुकेशन स्टार्ट होती है, ट्वेल्व पी एम आपकी अकाउंटेंसी स्टार्ट होती है। फिर ट्वेल्व पी एम में एक बहुत इंटरेस्टिंग मॉक पेपर करवाने वाला हूं General Test का, जिसमें हम लॉजिकल रीजनिंग और क्वांटिटेटिव एबिलिटी के क्वेश्चंस करेंगे, मैथमेटिक्स के कुछ क्वेश्चन करेंगे और लॉजिकल रीजनिंग के। ट्वेल्व पी एम फिर आपकी केमिस्ट्री की लाइव क्लास है, वन पी एम आपकी बिजनेस स्टडीज की लाइव क्लास है, वन पी एम बायोलॉजी हम करते हैं क्योंकि यहाँ पे बिजनेस स्टडीज और बायोलॉजी ये पीसीबी के स्टूडेंट अटेंड कर सकते हैं, जितने भी स्टूडेंट्स कॉमर्स के हैं वो बिजनेस स्टडीज अटेंड करें। फिर टू पी एम आपकी फिजिक्स की लाइव क्लास है, सेवन पी एम आपकी लॉजिकल रीजनिंग General Test की लाइव क्लास है, नाइन फिफ्टीन जनरल, General Test की न्यूमेरिकल एबिलिटी की सेपरेट लाइव क्लासेस है। ये पूरा का पूरा लाइव क्लास का स्केड्यूल है, इसको सारे ज्वाइन कर लेना। ये कहां मिलता है ध्यान से समझना, ये कहां मिलता है, ये आपके पास LearnKaro एप्लीकेशन पे मिलता है और टेलीग्राम ग्रुप पे प्यारे बच्चों जुड़ जाओ सारे। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैंने कमेंट सेक्शन में डाल रखा है, वहां पे आपके पास ये पूरा का पूरा स्केड्यूल मिल जाता है। एज ऑलवेज, यस सर, एक बार स्टार्ट कर दें। बहुत बढ़िया संकेत, बहुत बढ़िया यार, गुड मोटिवेशन, गुड मोटिवेशन। चलो <clears throat> बिगिन करते हैं। आपको पता होना चाहिए CUET 2023 के अंदर दो तरह के कंपोनेंट्स आते हैं as far as current affairs are concern. GK जो जीके जो पार्ट बोलते हैं ना, जीके दो पार्ट्स है, वैसे तो दो तीन पार्ट्स होते हैं। एक तो होती है स्टैटिक जीके और एक होती है करंट अफेयर्स। तो अब स्टैटिक जीके के अप्रोक्सीमेटली हम 10 से 15 क्वेश्चंस, 10 से 12 क्वेश्चंस एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं और करंट अफेयर्स के अप्रोक्सीमेटली 15 से 20 ये रेंज करते हैं। ओवरऑल अगर आपका 60 क्वेश्चंस आएंगे उसमें से हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं एटलीस्ट 20 टू 25, क्योंकि General Test के अंदर अगर मैं सिर्फ CUET के पैटर्न की बात करूं, General Test के अंदर 60 क्वेश्चंस आने हैं जिसमें से आपको सिर्फ 50 अटेम्प्ट करके आने हैं। तो ये 20-25 क्वेश्चन इसमें से करंट अफेयर्स या स्टैटिक जीके के होंगे। इन शॉर्ट जीके के क्वेश्चंस आपके पास आएंगे कितने, 20 टू 25। अब मेरा हमेशा पोल आपके पास ये रहता है, स्टैटिक जीके पहले करें या करंट अफेयर्स पहले करें, जल्दी से बता दो। हर्षिता अभिनंदन, क्योंकि दोनों के क्वेश्चंस में लाजवाब आपके पास लेके आया हूं। शुभम रावत बहुत बढ़िया, सात्विक, नूर ग्रोवर, सर इको की क्लास कब से स्टार्ट होगी? नूर आफ्टर फिफ्टींथ अप्रैल, फिफ्टींथ अप्रैल के बाद आपकी इकोनॉमिक्स की लाइव क्लास भी स्टार्ट हो जाएगी, don't worry at all. Static GK हो गया, करंट अफेयर्स जल्दी से बता दो भाई लाइव क्लास में, जल्दी से बता दो। Yes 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 yes, static GK current affairs, static GK current affairs, जल्दी से बता दो क्या होना चाहिए पहले कमेंट करके बताओ। आप सबका पोल जरूरी है। स्टैटिक जीके ज्यादा रिप्लाई आ रहा है, Ganga Sagar, Satvik, awesome, <clears throat> sorry for the bad throat, गला भी, भी खराब है। Static GK, static GK, static GK, बहुत बढ़िया यार। 5 क्वेश्चन इंक्रीज कर दो, फुल आ जाएंगे। डन है, डन है, डन है। मुस्कान तिवारी बहुत बढ़िया, स्टैटिक जीके से स्टार्ट करते हैं। चलो भाई पहला क्वेश्चन स्टार्ट है, विच ऑफ द फॉलोइंग। अब आप सबकी ध्यान पूरा का पूरा फोकस यहां होना चाहिए। आप सबके चैट्स में यहां पे खोल लेता हूं, आप सबका पूरा फोकस इस पर्टिकुलर क्वेश्चन पे होना चाहिए। कोई भी गूगल से चीट ना करे, be true to yourself. अगर सही आंसर कर रहे हो तो प्लस फाइव दो, एक Mock Test की तरह इसको ट्रीट करो। अगर गलत आंसर दे रहे हो तो माइनस वन, अगर नहीं दे रहे पा नहीं दे पा रहे आंसर तो जीरो, क्योंकि यही आपकी मार्किंग स्कीम चलने वाली है CUET 2023 के अंदर। ठीक है जी, चलो स्टार्ट करते हैं। Okay, perfect perfect. Which of the following territories was the first to be part of India after independence? आपको पता होना चाहिए टेरिटरीज कौन कौन सी है इंडिया की। इंडिया की टेरिटरीज कौन कौन सी है? Daman and Diu, Chandigarh, Delhi is also a union territory. मैंने बताया था यूनियन टेरिटरी, यूनियन टेरिटरी के बारे में एक फैक्ट बताया था जिसके अकॉर्डिंग यूनियन टेरिटरी का ना एलजीबी होता है जिसको लेफ्टिनेंट गवर्नर बोलते हैं, और यूनियन टेरिटरी का एलजीबी होता है और सीएम भी होता है। हर एक यूनियन टेरिटरी, आप कोई भी यूनियन टेरिटरी उठाओ उसका एलजीबी आपको दिखेगा और सीएम चीफ मिनिस्टर भी उसका आपका दिखेगा। जैसे दिल्ली का भी है, चंडीगढ़ का भी है, दमन एंड दीव का भी है, पुडुचेरी का भी है। आपको पता है और कौन कौन से हैं, और भी बहुत, और Dadra and Nagar Haveli, this is also union territory. जल्दी से बता दो राइट आंसर क्या है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया आंसर आना सबका शुरू हुआ। Awesome awesome awesome. Right answer is B for Bombay. भाई सबका पहला ही जवाब सबका इतना लाजवाब है, मजा आ गया भाई। एक भी स्टूडेंट का मेरे को गलत नहीं दिख रहा। क्या तो ऑसम यार, ऑसम ऑसम ऑसम, बहुत बढ़िया। Good morning Harsh. Dadra and Nagar Haveli इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। Awesome is B for Bombay, Dadra Dadra and Nagar Haveli ये फर्स्ट यूनियन टेरिटरी थी जो इंडिपेंडेंस के बाद फॉर्म हुई, ठीक है। The first territory was Dadra and Nagar Haveli which was part of first India after independence. कब हुई इंडिया आफ्टर इंडिपेंडेंस? 1947 के अंदर। द टेंथ अमेंडमेंट, तो Dadra and Nagar Haveli as a union territory कब आई? 11 अगस्त 1961 के अंदर आई, ठीक है। आगे मूव ऑन करें। Who among the following British prime ministers, अच्छा ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर्स की ये बात कर रहे हैं, has announced the communal award in 1932 during India's freedom movement. ये तो जितने भी पॉलिटिकल साइंस हिस्ट्री के स्टूडेंट हैं उनको पता होना चाहिए 1932 में क्या चल रहा था, इंडिया का फ्रीडम मूवमेंट चल रहा था। 1932 में क्या हमारा देश आजाद था? जल्दी से बताओ 1932 के अंदर क्या हमारा देश आजाद था? उसका आंसर है नहीं, आजाद नहीं था। तो इंडिया की तब क्या चल रही थी, एक मूवमेंट चल रहा था, जितने भी पॉलिटिशियंस थे, जितने भी कार्यकर्ता थे जो फ्रीडम की तरफ मूवमेंट किया करते थे, एक अलग सा मूवमेंट उन्होंने लॉन्च किया था, उसको बोलते हैं इंडिया फ्रीडम मूवमेंट, ठीक है जी। तो कौन सा, कौन से ब्रिटिश के प्राइम मिनिस्टर ने इस इंडिया के फ्रीडम मूवमेंट को एक्नॉलेज किया था, उनको कम्युनल अवार्ड दिया था। कम्युनल अवार्ड मतलब बताऊं क्या होता है कि इनकी कम्युनिटी बहुत स्ट्रांग है, इनको अवार्ड दिया जाए, मतलब सराहने लायक एफर्ट था इंडियंस का इंडिया फ्रीडम मूवमेंट के अंदर। तो ब्रिटिश का प्राइम मिनिस्टर खुद आके बोलता है वाह वाह क्या काम कर रहे हैं आप, समझ पा रहे हो। तो ही कंसिडर्ड हिमसेल्फ, और ये जो ब्रिटिश का प्राइम मिनिस्टर है वो अपने आप को फ्रेंड ऑफ इंडियंस बोलता था। ये क्या है, फ्रेंड ऑफ इंडियंस बोलता था कि भाई मैं तो इंडियंस का फ्रेंड हूं, मेरे को पता है मेरे देश ने इनके देश के ऊपर कब्जा किया हुआ है, रूल कर रहा है ब्रिटिश या Britain ruled India, but British का ये वाला प्राइम मिनिस्टर बोलता था अरे नहीं नहीं नहीं, मैं तो फ्रेंड हूं, मैं तो इंडिया का फ्रेंड हूं। राइट आंसर क्या होना चाहिए इसका? राइट आंसर मेजोरिटी स्टूडेंट्स का राइट आंसर गलत है, राइट आंसर ए आना चाहिए, ए वाले बिल्कुल सही है सारे। जेम्स रैमसे मैकडोनल्ड बहुत बढ़िया, विक्रम बोच ए ए भाई जिस जिसका राइट आंसर ए आया, स्पेंसर केशव राठी, जिस जिसका राइट आंसर ए आया, A is absolutely right, Harsh का ए बिल्कुल सही है। जेम्स रामजे मैकडोनल्ड बोलते हैं इनको, James Ramsay MacDonald, he is the he is the British prime minister जिन्होंने कम्युनल अवार्ड दिया था 1932 में। इसको थोड़ा सा और पढ़ लो एक बार। ये कब थे प्राइम मिनिस्टर यूनाइटेड किंगडम के? 1929 से लेकर 5 ईयर का टेन्योर होता है, बट इनका 6 इयर्स का चला था, 1929 से लेकर 1935 तक। He was first Labour Party politician. ये तो ब्रिटिश का खैर करंट अफेयर है बट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद और भी और भी प्राइम मिनिस्टर्स की यहाँ पे डेट्स दे रखी है, इसको एक बार आप चेकआउट कर सकते हो। आगे मूव ऑन करें। Which type of federalism is seen in India? Important है यार, अगर आपको ये नहीं आएगा आंसर तो इंडियंस तभी आप कहला पाते हो जब फेडरलिज्म का मतलब पता हो। फेडरलिज्म का मतलब क्या होता है? फेडरलिज्म का मतलब होता है एक ऐसी कंट्री जो कि डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स में डिवाइडेड हो। एक नेशनल गवर्नमेंट होती है, फिर स्टेट गवर्नमेंट होती है। इतनी बड़ी देश को संभालना कोई हलवा काम नहीं है। ध्यान से समझते हैं मैं क्या बोलना चाह रहा हूं। इतने बड़े देश को संभालना कोई हलवा काम तो है नहीं। तो फेडरलिज्म मॉडल चलता है जिसके अंदर स्टेट्स को थोड़ी डिफरेंट पावर दी जाती है और ने, ने, नेशन वाइड थोड़ी अलग पावर दी जाती है, तो इसको बोलते हैं फेडरलिज्म। अच्छा, यहां पे फेडरलिज्म का कौन सा टाइप देखा जाता है इंडिया के अंदर? खुशी गहलोत, श्रेया, खुशबू, सबने सुबह सुबह उठना शुरू कर दिया। रिया बहुत बढ़िया, दिव्या बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो, बहुत सारे स्टूडेंट्स बोल रहे हैं sir coming together and holding together बोलो देखी, दोनों देखी जाती है। ओके, नहीं यार, दोनों नहीं देखी जाती। कमिंग टुगेदर का मतलब ये होता है every state has equal power. Coming together का मतलब क्या होता? कमिंग टुगेदर का मतलब होता है every state has equal power. In fact जो आपका नेशन है, जो नेशन की पावर है, मतलब जो सेंट्रल गवर्नमेंट बैठी हुई है उसकी भी पावर स्टेट गवर्नमेंट जैसी ही है। क्या ये ट्रू है? कमिंग टुगेदर का मतलब होता है हम सब साथ में मिलकर काम करेंगे, सबके इक्वल राइट्स होंगे। जो सेंटर पे गवर्नमेंट बैठी हुई है, नेशनल गवर्नमेंट बैठी हुई है, उसका कंपैरिजन स्टेट गवर्नमेंट से, दोनों की पावर सेम है। नहीं यार, कमिंग टुगेदर इसलिए राइट आंसर नहीं होगा क्योंकि जो सेंट्रल गवर्नमेंट बैठी हुई है उनकी पावर स्टेट गवर्नमेंट से ज्यादा होती है, इसलिए right answer is B is the right answer. Holding together government और कोऑपरेटिव, इसका एक नया एक नया नाम भी लिख लो इसका, कोऑपरेटिव, क्योंकि आपके पास क्वेश्चन में इस तरह भी आ सकता है। कोऑपरेटिव फेडरलिज्म बोलते हैं इसको। इसके अंदर पावर को डिवाइड किया जाता है between constituent states and the national government. However holding together में जो नेशन होता है, जो सेंटर होता है, जो दिल्ली में बैठ के सरकार है, वो बाकी स्टेट्स को भी गवर्न कर रही है। भाई स्टेट की सेपरेट गवर्नमेंट तो है ही, बट उनको बहुत सारी मंजूरी सेंटर से लेनी पड़ती है, इसलिए इसको बोलते हैं जो सेंटर वाला व्यक्ति है वो होल्ड कर रहा है, इसको बोलते हैं holding together federation. Right answer is B for Bombay, इसका बिल्कुल सही आंसर है। चलो, article dash of the constitution of India gives the election commission the power to supervise elections to the parliament and state legislature. Basically बोलना चाह रहे हैं जो वो है ना इलेक्शन कमीशन, उनके पास पावर है कि पार्लियामेंट में या स्टेट लेजिस्लेटर के जो भी इलेक्शंस हो रहे हैं उसको कोऑर्डिनेट करना, ऑर्गेनाइज करवाना, मॉडरेट करवाना, कोई भी धोखाधड़ी ना हो इलेक्शंस के अंदर, तो ये किसका काम होता है? इलेक्शन कमीशन का काम होता है। चीफ ऑफ इलेक्शन कमीशन बहुत इंपॉर्टेंट है आपके पास CUET के करंट अफेयर्स में। Current chief of election commission कौन है? सबसे पहले इलेक्शन कमीशन कब एस्टैब्लिश करी गई थी? First time establishment, one is important, ये फर्स्ट टाइम एस्टैब्लिशमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले कब एस्टैब्लिश करी गई थी? First time establishment, first time establishment, जल्दी से बता दो भाई राइट आंसर क्या होगा। आर्टिकल, कौन सा आर्टिकल है ये? Article dash of the constitution of India gives the election commission the power to supervise elections to the parliament and legislatures. Right answer, right answer, right answer, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया भाई, सबका आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। ये या तो आपने पढ़ा हुआ है यार, ऑसम ऑसम।
बहुत बढ़िया। रवि राजपूत यस दे देंगे जी करंट अफेयर्स के नोट्स, बहुत बढ़िया यार, सबका आंसर बिल्कुल सही है। I am proud of each and every one of you. 342 is the right answer. Article 342 में बोलता है बात। आर्टिकल 342 याद रहेगा, याद रहेगा। सुपर इंटेंडेंस का मतलब है supervision, direction, control of election to the parliament. किसको देता है, किसको देता है? यहाँ पे इलेक्शन कमीशन को देता है, इलेक्शन कमीशन को देता है, ठीक है जी। सुपरवाइज कर सकता है, देखो सुपरवाइज कर सकता है, डायरेक्शन दे सकता है, कंट्रोल कर सकता है, कोऑर्डिनेट कर सकता है, मॉडिफाई कर सकता है, बदलाव लेके आ सकता है। रूल्स डिसाइड कौन करता है? इलेक्शन कमीशन करता है। 324 बिल्कुल सही है। Which of the following sea has highest salinity? बहुत अच्छा question. Which of the following, which of the following, जल्दी से बता दो भाई, which of the following sea has highest salinity? Highest salinity का मतलब बताऊं क्या है? सॉल्ट सी। सेलिनिटी का मतलब सॉल्ट है, इस सी को सॉल्ट सी भी बोला जाता है। तो इनमें से कौन सी सी में सबसे ज्यादा सॉल्ट पाई जाती है, ये क्वेश्चन पूछना चाह रहा है। यस अभिनंदन आएंगे, मैं आगे करवाता हूं। स्टैटिक जीके में साइंस के भी क्वेश्चन आते हैं। देखो यार अब क्वेश्चंस हमें ज्यादा करने हैं, रिप्लाई और रिस्पॉन्स चाहिए बहुत ज्यादा, ठीक है। इन शॉर्ट इस क्वेश्चन को हम इस तरह भी फ्रेम कर सकते हैं, what is the world's saltiest, what is the world's saltiest water body? World की, वर्ल्ड की सॉल्टिएस्ट वाटर बॉडी क्या है, जल्दी से बता दो भाई। What is the world saltiest water body? World की सॉल्टिएस्ट वाटर बॉडी है डेड सी। डेड सी, बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सबका आंसर बिल्कुल सही है। Dead Sea is the right answer. C for Calcutta इसका बिल्कुल सही आंसर है। डेड सी एक ले है और इस वाटर बॉडी के अंदर 33.7% सेलिनिटी है, मतलब इस सी के अंदर 33.7% तो सिर्फ और सिर्फ सॉल्ट है, रेस्ट रिमेनिंग और सॉल्युबल्स हैं। और सॉल्ट आपको पता है ना कितना सॉल्युबल होता है, पूरी सी में फैल चुका है, उसका हल्का सा भी पानी पियोगे इतना खारा लगेगा। वैसे भी सी का पानी खारा होता है, बट डेड सी का पानी तो बहुत एक्सट्रीम खारा है, तुम उसको पी भी नहीं सकते। C is the right answer. आगे आ जाए। To which of the following Indian states does the tribe of Nyishi belong? Nyishi कौन से इंडियन स्टेट की ट्राइब को कहलाया जाता है? तमिलनाडु, बिहार, अरुणाचल प्रदेश या छत्तीसगढ़? पहली बात तो कभी भी ये मत सोचना कि ट्राइब्स जो होती हैं वो किसी, आ, मध्य प्रदेश जैसे इलाके में है या छत्तीसगढ़ जैसे इलाके में है, ऐसा नहीं है। ट्राइब्स हर एक स्टेट में मौजूद होती हैं, चाहे वो बिहार हो, चाहे वो यूपी हो, चाहे वो तमिलनाडु हो, चाहे वो केरला हो, चाहे वो छत्तीसगढ़ हो, चाहे वो पंजाब हो, चाहे वो हरियाणा हो। ट्राइब्स हमेशा होती हैं। ट्राइब्स क्या होती है? कम्युनिटीज होती हैं यार। अब ये कम्युनिटी का अपना कल्चर होता है, अपना वे ऑफ लिविंग होता है। तो निशी जो ट्राइब है वो कहां बिलोंग करती है? Right answer is Arunachal Pradesh के अंदर। अरुणाचल प्रदेश के अंदर, और ये नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है यार, ये भी लिख लो, Arunachal Pradesh is a north eastern state. Arunachal Pradesh क्या है? एक नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है और अरुणाचल प्रदेश की ट्राइब को बोला जाता है, अरुणाचल प्रदेश की ट्राइब को बोला जाता है निशी। और बंगाई लिख लो यार, Bangai, B A N G A I, Dafla, ये भी कुछ एरियाज है, ये भी कुछ एरियाज है अरुणाचल प्रदेश के। One and two, got it, got it, got it, Arunachal Pradesh बिल्कुल सही है। चलो, SEBI was established in what? ये जितने भी क्लास ट्वेल्थ के अंदर बिजनेस स्टडीज अगर आपने पढ़ी है तो आपको ये पता होना चाहिए, security and exchange board of India, लिख लो, securities and exchange board of India SEBI was established in what? Was established in 1974, 2006, 1948 या 1992? बता दो भाई राइट आंसर क्या होगा। बहुत बढ़िया, गुड रिस्पॉन्स। सभी स्टूडेंट्स ने सेशन को लाइक नहीं किया है। अगर आप सेशन को लाइक नहीं करोगे तो कल नोटिफिकेशन आपके पास कैसे आएगी कि सर की लाइव क्लास शुरू हो चुकी है? जल्दी से बताओ, अगर आपके पास सेशन को लाइक नहीं करोगे तो कैसे नोटिफिकेशन आएगी? सेशन को लाइक किया करो ताकि आपके पास लाइव वीडियोस में सेव हो जाए। सेबी वाज इंट्रोड्यूस्ड इन 1948, लोग गलत बोल रहे हैं। राइट आंसर इज 1992 के अंदर सेबी को एस्टैब्लिश किया गया था। Securities and exchange board of India जितनी भी स्टॉक मार्केट है उसको रेगुलेट करने के लिए एस्टैब्लिश करी गई थी नाइनटीन, 1992। अदिता, शशि, विक्रांत, खुशी, बहुत बढ़िया। अ, अदिता, केशव, शशि, इन सबका आंसर बिल्कुल सही है यार। मेरे को चार पांच बच्चे ही दिख रहे हैं आंसर करते हुए, बाकी सब तो सिर्फ देख रहे हैं हे भगवान ये क्या चल रहा है, इतने टफ क्यों हैं ये। ये स्टैटिक जीके के बहुत सिंपल करंट अफेयर्स हैं, एक्सट्रीम डिफिकल्टी लेवल इनका नहीं है। अभी करंट अफेयर्स में आएगा, स्टैटिक जीके खत्म होते ही करंट अफेयर्स में करवाना शुरू करता हूं, उसमें थोड़ा सा दिमाग घूमेगा, क्यों? उसमें नए नाम होंगे। ये नाम कभी ना कभी आपने पढ़े होंगे, कभी ना कभी आपने सुने होंगे अपने eighth, nine, tenth, eleven, twelfth की जर्नी में। स्कैम 1992, ओके जी। चलो, the main protein found in milk is what? Albumin, globulin, globin या कसीन। राइट आंसर इज, जितने भी साइंस के स्टूडेंट है उनको पता होना चाहिए, केमिस्ट्री आपने पढ़ी है, जो मेन प्रोटीन होता है जो मिल्क के अंदर फाउंड होता है उसको कसीन बोलते हैं, ठीक है जी। द मेन प्रोटीन, दो, दो मेन प्रोटीन, दो मेन प्रोटीन्स, दो मेन प्रोटीन्स होते हैं, एक तो वी बोलते हैं इसको वी, और एक बोलते हैं कसीन, ठीक है। ये excellent source of all the necessary amino acid होते हैं जो हमारी बॉडी में डाइजेशन, डाइजेशन, डाइजेस्ट, डाइजेशन के प्रोसेस को संभालते हैं। अमीनो एसिड जब हमारे बॉडी में जाएंगे ना तो हमारा पेट साफ रहेगा, हमारा बॉडी के बॉडी हेल्दी रहेगी और एनर्जी हमें मिलती रहेगी। कसीन इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। Which organ of human body secretes insulin? यार इतना लड्डू क्वेश्चन है ना, और मैं आपको बताता हूँ ये CUET 2022 का क्वेश्चन है, स्टैटिक जीके के अंदर आया था ये, और मैंने 2021 में भी कराया था, 2022 में भी कराया था, पिछले 3 साल से तो स्टैटिक जीके में करा ही रहा हूं। क्या होना चाहिए? राइट आंसर इज इंसुलिन। पहले बात तो क्या है, इंसुलिन क्या करता है, ग्लूकोज को ब्रेक डाउन करता है ताकि वो सेल्स, ब्लड सेल्स के अंदर घुस पाए। भाई आपने खाया खाना, उसको ब्रेक डाउन भी तो करना है, एनर्जी ब्रेक डाउन करनी है, इतनी बड़ी बॉडी है आपकी, उसको अलग-अलग हिस्सों में भेजना है, उसका काम है इंसुलिन का। इंसुलिन एक हार्मोन है which is responsible for allowing glucose in the human body to enter cells, providing them energy to function, ठीक है जी। It is secreted by pancreas, pancreas, pancreas. बहुत बढ़िया यार, ये सबको पता होना चाहिए, बहुत बढ़िया।
अगर किसी को इंसुलिन की प्रॉब्लम होती है, मतलब पैंक्रियाज में कुछ प्रॉब्लम है, पैंक्रियाज फिर चेक करवाने पड़ते हैं। राइट आंसर बिल्कुल सही है, right answer is pancreas is absolutely right. ठीक है जी, आगे मूव ऑन करें। वन हॉर्स पावर, एचपी जिसको बोलते हैं, हॉर्स पावर ना किसमें होती है? इंजन में होती है, मोटर इंजन में या गाड़ियों में होती है। वो कितने वॉट की होती है? अप्रोक्सीमेट फिगर बता सकते हो आप, एग्जैक्ट फिगर इसकी काउंट नहीं होती है, हमेशा अप्रोक्सीमेट फिगर होती है। पैंक्रियाज तो पैंक्रियाटिक जूस बना देती हैं। यस गेमर, ये भी एक पर्सपेक्टिव है देखने का, ये भी एक पर्सपेक्टिव है। नहीं नहीं नहीं, जीटी के अंदर ओवरऑल 50 क्वेश्चन आएँगे अभिनंदन। 50 क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ जनरल, जनरल नॉलेज के नहीं आएँगे, मिक्स्ड आएँगे, लॉजिकल रीजनिंग, जनरल अवेयरनेस, फिर आपके पास quantitative ability, mathematics, numerical ability, ऐसे क्वेश्चन आएँगे। Horse power, one horse power is equal to approximately how many watts? The right answer is, सबका आंसर आना शुरू हुआ है 764, इसका राइट आंसर नहीं है। 746, 746 is the right answer. HP आप समझ गए हॉर्स पावर क्या होती है, गाड़ियों के अंदर हॉर्स पावर मेजर होती है। 746 होना चाहिए, तुम गलत बता रहे हो, 764 गलत है, 746। Acceleration of work done is named power. What is the unit of power? The measure of power at which is called horsepower. One unit of power, horsepower is mechanical power which, which is about 746. 764 नहीं है, 746 है जी, 746। स्टूडेंट्स ने थोड़ा सा मिसरेड किया है, ऑप्शन में देखो आपको कंफ्यूजन दे सकता है एनटीए। हमारा ऑप्शन 1 होना चाहिए, 746 is the right answer. Which one among the following administrators, okay, administers the International Development Association, IDA को सुपरवाइज कौन करता है? आईडीए किस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आती है ये पूछना चाह रहे हैं। आईडीए किस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आती है ये पूछना चाह रहे हैं। सभी स्टूडेंट्स अपने फ्रेंड्स में सुबह सुबह सेशन शेयर करा करो। हर रोज सुबह 8 एएम हम मिल रहे हैं जीके की लाइव क्लास के लिए। इतने इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस हैं, कहीं नहीं मिलेंगे आपको, और हाईली एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं। ये क्वेश्चंस मैं आपको बताता हूं, जितने पेड कोर्सेज चलाते हैं ना कोचिंग इंस्टीट्यूट, उसमें कराए जाते हैं। इतने हाईली हाईली इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं ये। Which one among the following administers the International Development Association, IDA? बताओ भाई, बताओ। IDA is administered by whom? जल्दी से बता दो जी। International Development Association is administered by I, IBRD. अगर आपको पता हो इसके फुल फॉर्म क्या होती है, पहली बात तो आईडीए के फुल फॉर्म बताए, international development association. I, IBRD की लिख लो, International Bank for Reconstruction and Development, international लिख लो यार, International Bank for Reconstruction and Development.
अब इसका क्या मतलब है? International Bank for Reconstruction and Development उन स्मॉल ऑर्गेनाइजेशंस को उठाती है जिनको फंडिंग की जरूरत है, जिनका पूरा का पूरा बिजनेस बर्बाद हो गया, और नॉर्मली पुअरेस्ट डेवलपिंग नेशंस के अंदर आईबीआरडी और आईडीए काम करती है। डेवलपमेंट ऑफ एसोसिएशंस में भाई धंधा चलेगा तो कमाएगा ना कोई। आप ये समझो, बहुत बढ़िया, सबका आंसर कुछ का सीआर है, कुछ का डीआर है, D is the right answer. एक बात बताओ, धंधा चलेगा, बिजनेस चलेगा, तब लेबर को पैसा मिलेगा, तब एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगी। इफ बिजनेस ही नहीं है तो क्या काम करेगी गवर्नमेंट? गवर्नमेंट काम ही नहीं कर सकती। तो आईबीआरडी का बहुत बड़ा रोल पुअरेस्ट डेवलपिंग कंट्रीज में होता है। ये वर्ल्ड बैंक का पार्ट है और वॉशिंगटन डीसी में इसका हेडक्वार्टर है। ठीक है जी, ये याद रहेगा, IBRD is the right answer. Who is the highest, which is the highest award for gallantry during peace time? Very nice. Gallantry का मतलब होता है ब्रेवरी। तो किस व्यक्ति को हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड, जैसे होता नहीं हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड क्या होगा, तो ये पूछना चाह रहे हैं highest award for gallantry during peace time का मतलब बताऊं क्या होता है? गैलेंट्री का मतलब होता है ब्रेवरी। गैलेंट्री का मतलब होता है भाई क्या तुमने करेज, लिख लो गैलेंट्री का मतलब क्या तुमने करेज दिखाया है, क्या तुमने वेलर दिखाया है, क्या तुमने सेल्फ सेक्रीफाइस दिखाया है, क्या मजेदार तुमने काम किया है, तुम तो निर्भयी होकर बैटल फील्ड पे जो लड़े हो, बैटल फील्ड मतलब युद्ध, युद्ध का इलाका या युद्ध, युद्ध भूमि, क्या युद्ध भूमि पे तुम लड़े हो, इसको क्या बोलते हैं? गैलेंट्री बोलते हैं। ये गैलेंट्री का मतलब होता है valour, courage, self self sacrifice, अपने आप को मिला, मिट्टी में मिला दिया देश को बचाने के लिए, बैटल फील्ड में लड़ना अच्छे से। तो क्या बोलते हैं ऐसे अवार्ड जिसको एक, एक ऐसा व्यक्ति जो ये सारी क्वालिटीज दर्शाए एक बैटल फील्ड पे, उसको हाईएस्ट अवार्ड क्या दिया जाता है? Ashoka Chakra is the right answer. यार ये मेरे को नहीं उम्मीद थी तुमसे, बी नहीं है प्यारे बच्चों, इसका राइट आंसर है सी। जितने भी स्टूडेंट सी है उनके लिए तालियां। Ashoka Chakra is the right right answer. Ashoka Chakra is the right right answer. अब स्टूडेंट्स कह रहे हैं परमवीर चक्र क्यों नहीं होना चाहिए, समझ लो परमवीर चक्र क्यों नहीं होना चाहिए। ये इक्विवेलेंट टू परमवीर चक्र जरूर है और आउटस्टैंडिंग ब्रेवरी को except in the face of the enemy. Basically यार परमवीर चक्र एनिमी के एनिमी जब नहीं होता तब दिया जाता है, अशोक चक्र जब सामने कोई दुश्मन खड़ा हो तब दिया जाता है। परमवीर और अशोक चक्र ऑलमोस्ट मिलते जुलते से हैं, बट यहां पे यार in the face of the enemy अगर आप लड़ रहे हो तो परमवीर, अगर नहीं लड़ रहे फिर एनिमी वहां नहीं है तो राइट आंसर होना चाहिए Ashoka Chakra. Right answer is C is the right answer. आगे मूव ऑन करें, अशोक चक्र इसका सही आंसर है। टीचर्स डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? बहुत बढ़िया, इनसे आपसे ये नहीं पूछना चाहिए टीचर्स डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, आपसे ही पूछना चाहिए रोज डे कब सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है जी, रोज डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, चॉकलेट डे, हग डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, वैलेंटाइन डे कब सेलिब्रेट। ये मत रट के चले जाना, कहीं आपसे पूछा रोज डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, वो सब्जेक्टिव होता है, हर वो मनगढ़ंत कहानियां हैं दुनिया की बनाई हुई आपको एंगेज रखने के लिए, आपको रोजेस बेचने के लिए, उसको वो रियलिटी में आएगा नहीं आपके जीके के अंदर। यस और no? Very good, very good, very good.
आना शुरू हुआ, आना शुरू हुआ। Teachers day is observed every year. Teachers day fifth September को होता है। टीचर्स डे फिफ्थ सितंबर को होता है, ये आप सबको पता होना चाहिए। Teachers day is observed every year on fifth September. क्या है? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण का बर्थडे होता है, ठीक है जी, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण का बर्थडे होता है। समझ आ गई मेरी बात? आगे मूव ऑन करें। Instrument use to instrument use to study the laws of vibrating string. एक ये, ये देखा है आपने कभी भी आप लैब में जाके, ये तो टेंथ क्लास में भी सिखाते हैं, लैब में कभी जाओगे अपनी स्कूल की लैब में तो ये देखा है पड़ा हुआ, इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, यही ये क्वेश्चन पूछना चाह रहा है। ये एक इंस्ट्रूमेंट है जो लॉज ऑफ वाइब्रेटिंग स्ट्रिंग पढ़ने में काम आता है, लॉज ऑफ वाइब्रेटिंग स्ट्रिंग पढ़ने में काम आता है। जल्दी से बताओ भाई, जल्दी से बताओ। और एक और लॉ लिख लो, मर्सेनीज लॉ, मर्सेनीज लॉ। भाई जितने भी, जितने भी स्टूडेंट साइंस के हैं उन्होंने कुछ ना कुछ तो ये पढ़ा होगा, यस और नो। मर्सेनीज लॉ, मेरे बर्थडे का दिन, very good Keshav, happy birthday. Fifth September को सारे, फिफ्थ सितंबर को सारे हैप्पी बर्थडे करेंगे भाई, फिफ्थ सितंबर को हैप्पी बर्थडे करेंगे। Fifth October international teachers day, okay जी, बहुत बढ़िया। मर, मर्सेनीज डे नहीं, सेम टाइमिंग नहीं है सात्विक, सेम टाइमिंग नहीं है। जीएसटी और किसकी, आ, मुझे जीटी और बीएसटी की क्लासेस लेनी है, सेम टाइमिंग नहीं है प्यारे बच्चों। ट्वेल्व पीएम उसको एक बार मैं शिफ्ट करने की कोशिश करूंगा, अगर टाइम क्लैश होगा तो don't worry, हम चेंज कर देंगे उसको। Mersenn's law, Mersenn's law, right answer is sonometer. ऐसे इंस्ट्रूमेंट को प्यारे बच्चों सोनोमीटर बोलते हैं। B is absolutely absolutely right, sonometer इसका बिल्कुल सही आंसर है। किसने सबसे पहले the first individual category in Olympic golds, gold medal winner कौन था? जल्दी से बता दो यार, शूटिंग में मिला था, यस और नो? एयर राइफल शूटिंग में मिला था। बीजिंग ओलंपिक्स 2008 की मैं बात कर रहा हूं। 2008 बीजिंग ओलंपिक्स में किस व्यक्ति को, 2008 बीजिंग ओलंपिक्स में किस व्यक्ति को गोल्ड मेडल मिला था? जल्दी से बता दो भाई। Gold medal, gold medal winner in Olympic games Beijing में किसको मिला था? सबसे पहला gold medal individual category from India, Abhinav Bindra. यार छाती चौड़ी हो गई थी, सीना चौड़ा हो गया था जब अभिनव बिंद्रा ने गोल्ड मेडल जीता था। He is a professional shooter. He won gold in 10 meter air rifle event at 2008 Beijing Olympics. ये फर्स्ट गोल्ड मेडल था सिंस 1980 when men's field hockey. अच्छा, इससे पहले किसने जीता था ये भी पता होना चाहिए। इससे पहले मेंस फील्ड हॉकी ने जीता था। इससे पहले मेंस फील्ड हॉकी टीम ने 1980 ने 1980 के अंदर गोल्ड जीता था। उसके बाद अभिनव बिंद्रा ने 2008 में जीता था। ठीक है जी, 28 साल के बाद। परफेक्ट, आगे मूव ऑन करें, करंट अफेयर्स पे आ जाए। बहुत बढ़िया यार, अभी तक का रेस्पॉन्स मैसिव है। अब ध्यान से एक अनाउंसमेंट समझ लो, ध्यान से, जस्ट गिव मी अ मोमेंट। अब एक अनाउंसमेंट समझ लो सारे।
अभी तक का आपका रिस्पॉन्स मैसिव है, मैं प्राउड हूं। जो आंसर्स आप दे रहे हो, मेजॉरिटी स्टूडेंट्स के आंसर सही है, जिनके आंसर सही नहीं है वो घबराए ना, वर्क करें अपनी जीके के ऊपर। हर रोज सुबह आठ बजे हम यहाँ पे मिल रहे हैं। सेशन को लाइक करते ही आपके पास ऐसी और सजेशंस आने लग जाएंगे। सिर्फ यही यूट्यूब चैनल नहीं है, बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स आपको जीके करवा रहे होंगे, तो यूट्यूब को पता लगेगा इस व्यक्ति का तो दो महीने बाद, डेढ़ महीने बाद, पचास दिन बाद CUET आने वाला है, वो आपको और सजेशंस देगा। तो सेशन को आते ही सबसे पहले लाइक ठोका करो ताकि भाई पता लग जाए हाँ सबने लाइक कर दिया और अटेंडेंस आपकी मार्क हो गई है। अब यूट्यूब आपको और हेल्प करने वाला है, ठीक है जी। अब हम करंट अफेयर्स के क्वेश्चन स्टार्ट कर रहे हैं, बोलो यस और नो। करंट अफेयर्स के क्वेश्चन स्टार्ट कर रहे हैं, current affairs, current affairs, current affairs, बहुत बढ़िया। करंट अफेयर्स का पहला क्वेश्चन आप सबके सामने। अब नए नए नाम मिलेंगे, नए नए चीजें देखने को मिलेंगी। Government of India has set the vision to become a one trillion dollar tourism economy by which year? मतलब गवर्नमेंट बोलती है टूरिज्म इकोनॉमी को हम one trillion dollar, one trillion dollar, one trillion dollar पे ले के चले जाएंगे। कब तक लेके चले जाएंगे, क्या एम है, जल्दी से बताओ क्या एम है। Good morning, good morning, good morning. Yes yes, books आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, प्लीज कोई बुक मत पढ़ना, सिर्फ ये लाइव क्लासेस अटेंड करते रहो। इसके अंदर आपके पास जितने मैं एमसीक्यूज दे रहा हूं ये गोल्डन एमसीक्यूज हैं, इससे बाहर नहीं आ सकता, इतना मैंने कवर किया हुआ है। ये मैं आपको बताता हूं, तीन घंटे की मेहनत करके ये पूरे एमसीक्यूज में कलेक्ट करके ये बना के, बना के आता हूं, आपको मजा आएगा। वन ट्रिलियन इकोनॉमी दो हज़ार तीस, मैं आपको बताता हूं, स्टूडेंट्स बोल रहे हैं सर दो हज़ार तीस, दो हज़ार तीस बच्चों राइट आंसर नहीं है, राइट आंसर is two zero four seven. Two zero four seven is absolutely absolutely right. Two zero four seven बिल्कुल सही है जी, टू जीरो फोर सेवन बिल्कुल बिल्कुल सही है। और ऑन दी अदर हैंड एक और न्यूज है, यूपी के सीएम बोलते हैं हम भी वन ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बहुत जल्दी बनने वाले हैं, और सीएम योगी आदित्यनाथ यूपी के सीएम है, ठीक है। ये छोटे छोटे फैक्ट्स आपको पता होने चाहिए। चलो, the 95 year old Indian player, okay, मतलब 95 ईयर ओल्ड की एक इंडियन प्लेयर है, कौन है उनका नाम? Bhagwani Devi Dagar. Bhagwani Devi Dagar has recently won three gold medals. इन्होंने रिसेंटली थ्री गोल्ड मेडल्स जीते हैं इंडिया के लिए, कौन सी गेम्स में? जल्दी से बता दो, इन्होंने थ्री गोल्ड मेडल जीते हैं कौन सी गेम में, ये पूछना चाह रहा है क्वेश्चन, जल्दी से बताओ। This 95 year old Indian player Bhagwani Devi Dagar has recently won three gold medals for India in which game? जल्दी से बता दो भाई कौन सी गेम में। 95 ईयर ओल्ड इंडियन प्लेयर है भगवनी, भगवानी देवी दागर। देखो यार तुम्हें लगेगा चेस, शूटिंग तो नहीं है, एथलेटिक्स तो नहीं है। Right answer is, right answer is दौड़ने में भैया, एथलेटिक्स के अंदर। D for Delhi is absolutely right. देखो जी, 95 ईयर ओल्ड भगनवी, Bhagwani Devi Nagar lands in, lands in Delhi after winning three golds. क्या करा इन्होंने, मैराथन नहीं दी, इनकी मैराथन नहीं थी, मैं आपको बता देता हूं। तीन गेम्स में इन्होंने पार्टिसिपेट किया था, एक हंड्रेड, एक हंड्रेड मीटर स्प्रिंट के अंदर पार्टिसिपेट किया, एक शॉर्ट पुट के अंदर पार्टिसिपेट किया और एक डिस्कस थ्रो के अंदर। ये सब किसके अंदर आते हैं? ये सब डिस्कस थ्रो, ठीक है, ये सब किसके अंदर आते हैं? ये सारा का सारा आपका, अ, एथलेटिक्स का पार्ट होता है। तो athletics D for Delhi is the right answer. अब पता लग गया सबको, अब पता लग गया एथलेटिक्स डी फॉर दिल्ली इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। Who has been appointed as the new vice chief, vice chief of naval staff with effect from April 2023? ये रिसेंट 5 दिन पुरानी न्यूज है ये। अब मैं जो आपके पास लेके आया हूं ना, ये 5 दिन पुरानी न्यूज है। न्यू वाइस चीफ, ये चीफ की बात नहीं कर रहे, वाइस चीफ की बात कर रहे हैं। आपको पता होना चाहिए चीफ ऑफ नेवल स्टाफ लिख देता हूं मैं यहां पे। एक तो चीफ ऑफ नेवल स्टाफ सबको पता होना चाहिए, चीफ ऑफ आर्मी सबको पता होना चाहिए, चीफ ऑफ एयरफोर्स सबको पता होना चाहिए। चीफ के साथ साथ आपको चीफ तो पता होना ही चाहिए, चीफ प्लस वाइस चीफ भी आपको पता होना चाहिए। भाई चीफ भी पता होना चाहिए, वाइस चीफ भी पता होना चाहिए। तो आपके पास ये दोनों ऑप्शन है, chief plus vice chief, naval staff, army, air force. जल्दी से बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा। Naval staff, army, air force, इन सबके चीफ भी पता होना चाहिए, वाइस चीफ भी पता होना चाहिए। ये होमवर्क है आपका, ये होमवर्क है। इसका लिस्ट मैं एक बार टेलीग्राम ग्रुप पे डाल दूंगा जैसे ये सेशन खत्म होगा। Right answer, right answer, right answer, बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। Right answer is, right answer is, बहुत बढ़िया, सबका आंसर ऑलमोस्ट सही है। गुड गुड गुड, सबका आंसर ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम है जी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Right answer is Sanjay Jasjeet Singh, Sanjay Jasjeet Singh D for Delhi इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। संजय जसजीत सिंह इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। किस पेमेंट बैंक ने कोलैबोरेट किया है एयरटेल के साथ और व्हाट्सएप बैंकिंग सर्विसेज? देखो इसमें क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट है, मैं अंडरलाइन कर रहा हूं। एयरटेल इंपॉर्टेंट है, एक पेमेंट बैंक ने एयरटेल के साथ कोलैबोरेट किया है और व्हाट्सएप बैंकिंग सर्विसेज लॉन्च करी है, जो कि इजी, इजी और कन्वीनियंट बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड करती है कस्टमर्स को। आप किसी एप्लीकेशन पे आपको नहीं जाना, डायरेक्टली आपकी पेमेंट हो जाएगी व्हाट्सएप टू व्हाट्सएप। ध्यान से समझो, डायरेक्टली आपकी पेमेंट हो जाएगी व्हाट्सएप टू व्हाट्सएप। तो एयरटेल ने किसके साथ कोलैबोरेट किया है? व्हाट्सएप बैंकिंग सर्विसेज के साथ कोलैबोरेट किया है इजी और कन्वीनियंट बैंकिंग सर्विसेज बनाने में। किसके साथ कोलैबोरेट किया है एयरटेल ने? एयरटेल पेमेंट्स बैंक तो एयरटेल का ही यार, वो हो नहीं सकता। राइट आंसर इज, बड़ा एस्टॉनिशिंग है, but right answer is India Post Payments Bank. India Post Payment Bank, Paytm is not the right answer. India Post Payment Bank, मैं वही आपको बता रहा हूं, इनका लोगो लिख लो यार, इनका लोगो है आपका बैंक आपका द्वार, आपका बैंक आपका द्वार। और इन्होंने WhatsApp banking services recently launch कर दी है इन कोलैबोरेशन विद एयरटेल। इसका राइट आंसर भी होना चाहिए। Which edition of the annual India Sri Lanka bilateral maritime exercise, SLINEX बोलते हैं इसको, स्लीनेक्स। स्लीनेक्स देखो क्या होती है, S L stands for Sri Lanka, I N stands for India, E X stands for exercise. ये भी आपको पता होना चाहिए नाम कैसे पड़ा, श्रीलंका, ठीक है, I N stands for India, E X stand for exercise.
E X stands for exercise. Which edition of the, कौन से एनुअल इंडिया, अच्छा अभी अभी ना रिसेंटली कोलंबो श्रीलंका के अंदर स्टीनेक्स 2023 हुई है, तो ये कौन सा एडिशन है? एडिशन मतलब कौन से, कितनी बार हो चुकी है पहले? पहले 9 बार हो चुकी है। Good morning non place, good morning, good morning, good morning. Right answer is 10th is the right answer. ये 10th edition है, ये स्लीनेक्स का 10th edition है, लिख लो 10th edition of स्लीनेक्स है, तो राइट आंसर बी होना चाहिए इसका, B B B is the right answer. Name the winner of the 2023 Australian Grand Prix. Australian Grand Prix का इवेंट जो होता है वो फॉर्मूला 1, जिसको एफ वन भी बोलते हैं, फॉर्मूला 1 या एफ वन रेसिंग का होता है, लिख लो। जो फॉर्मूला 1 रेसिंग नहीं होती उसको बोलते हैं ग्रैंड प्रिक्स। आपको पता होना चाहिए ग्रैंड प्रिक्स किससे रिलेटेड है, तो आपको पता होना चाहिए फॉर्मूला 1 से रिलेटेड है। एफ वन रेसिंग जिसको बोलते हैं, F one racing. Lewis Hamilton को तो यार बहुत टाइम हो गया, अब लुइस हैमिल्टन अब इतना नहीं जीतता, अब इतने अवार्ड्स या इतने रेसेस लुइस हैमिल्टन अब बूढ़ा हो चुका है, उस वो पहले जीता, वो पहले जीता करता था, अब वो नहीं जीतता। सर्जियो पेरेस, मैक्स वर्स्टापेन या फर्नांडो अलोंसो। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्योंकि लुइस हैमिल्टन का नाम आपने पहले भी सुना होगा कई बार। लुइस हैमिल्टन काफी फेमस एफ वन रेसर है, he has won many many awards, many many races. C C C, बहुत बढ़िया यार, ये आंसर बहुत अच्छा है सबका, बहुत अच्छा आंसर है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। Max Verstappen is the right answer. C for Calcutta बिल्कुल बिल्कुल सही है। मैक्स वर्स्टापेन सी इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। He has won the Australian Grand Prix of 2023। ठीक है जी, आगे मूव ऑन करें, आगे मूव ऑन करें। द अडानी, अच्छा ये है कौन? ये है Chinese Grand Prix will not be part of that. ये चाइना से बिलोंग करते हैं। मैक्स वर्स्टापेन है कहां से? चाइना से है। एक बार ये कंफर्म करना पड़ेगा, अभी के लिए लिख लो, मैक्स वर्साट, वर्स, Verstappen is from China. ठीक है, आगे मूव ऑन करें। The Adani Port has announced the acquisition of Karaikal Port and now operates 14 ports in India. In which state is this port located? तो ये बोलना चाह रहे हैं जो कि अदानी पोर्ट ने रिसेंटली एक करिकल पोर्ट, अदानी पोर्ट ने रिसेंटली करिकल पोर्ट को अक्वायर किया है और अब अदानी पोर्ट के पास टोटल 14 पोर्ट्स हो गए हैं। तो ये जो करिकल पोर्ट है ये कौन सी जगह पे लोकेटेड है, ये पूछना चाह रहे हैं, जल्दी से बता दो भाई। Very good, very good, very good, legend, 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 मेरे को पता था। ओके जी, बहुत बढ़िया, पता था, इससे बढ़िया कोई बात हो ही नहीं सकती, पता था तो इससे बढ़िया कोई बात नहीं हो सकती। आगे आ जाओ, आंसर आने शुरू हो गए। गोवा, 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 बहुत बढ़िया। गोवा किस चीज का राइट आंसर आ रहा है? जिस जिसने आंसर दिया है गोवा वो गलत है। पुडुचेरी इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। सौविक, सौविक के लिए तालियां, सौविक के लिए तालियां। जितने भी स्टूडेंट्स, बहुत बढ़िया, जितने भी स्टूडेंट्स डी आंसर दे रहे हैं इसका पुडुचेरी, वो बिल्कुल बिल्कुल सही है। D is absolutely right. D for Delhi, Puducherry इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है जी, ये 1485 करोड़ का प्रोजेक्ट है, 1485 करोड़ का, 1485 करोड़ का प्रोजेक्ट है जी। D is the right answer. Finland has been officially inducted as the dash member of the NATO organization. Finland has been officially inducted.
फिनलैंड को क्या दिया गया है? अच्छा नाटो, आपको पता है नाटो का फुल फॉर्म क्या है? नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। इसके अंदर 30 मेंबर कंट्रीज हुआ करती थी, नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है जी, नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। इसके अंदर पहले 30 मेंबर कंट्रीज हुआ करती थी, 30 मेंबर कंट्रीज हुआ करती थी। अब फिनलैंड भी ज्वाइंट हो गई है, तो फिनलैंड कौन सी होगी भाई? थर्टी फर्स्ट होगी। फिनलैंड जब नई नई ज्वाइन हुई है, रिसेंटली ज्वाइन हुई है, तो ये थर्टी फर्स्ट होगी। Right answer is C, Finland thirty first country है। Finland officially joins NATO as thirty first member, ठीक है जी, extending alliances frontier with Russia. Logic समझ आ गया भाई, thirty first is the right answer. आगे मूव ऑन करें। Salim Durani, an Indian player who has passed away recently, was associated with which game? Salim Durani बहुत इन, बहुत फेमस इंडियन प्लेयर है जो रिसेंटली उनकी यार मृत्यु हो गई। वो जिस फील्ड के प्लेयर हैं, जिस स्पोर्ट के प्लेयर हैं, इतने फेमस नहीं है, but he is a good entertainer. ऐसा बोला जाता था कि अगर ये स्पोर्ट जिंदा है तो सलीम दुरानी की वजह से, मतलब the, uh, curiosity, the fun that he brought to this game is unmatched. बहुत अच्छा खेलते थे यार। अच्छा खेलने का मतलब इतना ज्यादा स्कोर या इतनी ज्यादा विकेट नहीं थी, बट उनका जो, अ, मिजाज था, उनका जो पर्सनैलिटी थी, वो काफी एंटरटेनिंग थी। राइट आंसर क्रिकेट, बहुत बढ़िया यार, राइट आंसर आना शुरू हुआ है। आवेश, नॉन प्लेस, बहुत बढ़िया। खिजर, मैं आपको बताता हूं, फुटबॉल, हॉकी, गोल्फ, इंडिया की सैड रियलिटी है। अगर इनमें से कोई बहुत फेमस प्लेयर की डेथ होती है उसके बारे में न्यूज नहीं आती, क्रिकेट के बारे में मेजॉरिटी न्यूज आती है। तो करंट अफेयर्स में ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। सलीम दुरानी एक इंडियन क्रिकेटर है जिन्होंने ऑलमोस्ट 29 टेस्ट में 75 विकेट्स, 1202 रन दिए। एक बहुत बड़ा नंबर नहीं इन्होंने अचीव किया अपनी लाइफ में, बट अल्टीमेट एक बहुत बड़े क्रिकेट अल्टीमेट एंटरटेनर ये रह चुके हैं, ठीक है जी। राइट आंसर इज ए नहीं होना, मतलब ये बी होना चाहिए, ये थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है यहाँ पे, बी क्रिकेट इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। आगे चलें, ISRO, Indian Space Research Organisation, launched how many satellites of the Network Access Association Limited? One Web एक कंपनी का नाम है, उनके साथ इसरो ने मिलकर बहुत सारी स्पेस शटल, मतलब, अ, बहुत सारी सैटेलाइट्स लॉन्च करी है। रिसेंटली कितनी सैटेलाइट साइमल्टेनियसली, मतलब एक साथ लॉन्च करी है, एक के बाद एक नहीं, एक साथ साइमल्टेनियसली कंटिन्यूटी के, कंटिन्यूटी के साथ एक साथ लॉन्च करी है। और ये इसलिए इतनी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स है क्योंकि नेटवर्क एक्सेस एसोसिएशन लिमिटेड एक ना टेक्नोलॉजी होती है जिसके अकॉर्डिंग ये जितनी भी एयरक्राफ्ट्स हैं, हर एक एयरक्राफ्ट, हर एक सैटेलाइट आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड रहता है और एक के अंदर कोई भी मिस्टेक है तो दूसरा उसको संभाल लेता है। ये साइमल्टेनियस इसलिए चलते हैं। राइट आंसर क्या होना चाहिए? 5। ओके, 5 तो नहीं है इसका राइट आंसर।
Five is not the answer. Five is not the answer. Right answer, right answer, right answer, right answer is 36. D for Delhi is absolutely right. ये इंपॉर्टेंट है यार, लिख लो। 36 सैटेलाइट लॉन्च हुई है, 36 सैटेलाइट लॉन्च हुई है। और इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के इसरो के चेयरमैन का नाम भी आपको पता होना चाहिए। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के चेयरमैन का नाम है S Somanath. Indian space research organisation के चेयरमैन का नाम भी आपको पता होना चाहिए, S Somanath. S Somanath. PDF मैं प्रोवाइड कर दूंगा, डोंट वरी प्यारे बच्चों, LearnKaro एप्लीकेशन डाउनलोड रखो, मैं पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा। The ISRO initiated the LVM3 rocket mission of OneWeb from Satish Dhawan Space Center in uh, Sriharikota, Andhra Pradesh. 36 satellites हैं। ये थोड़े से और फैक्ट्स मैं आपके पास लेके आया हूं, बहुत सारे फैक्ट्स हैं, इसको हम पढ़ सकते हैं। In which city was the first international, थोड़ा आगे मूव ऑन करते हैं, थोड़ा सा फास्ट अप चलेंगे। अब रैपिड फायर स्टार्ट हो गया। आपको पता है इंटरनेशनल क्वांटम कम्युनिकेशन कॉन्क्लेव अभी अभी हेल्ड किया गया था और ये फर्स्ट टाइम था, this was the first edition, लिख लो, this was the first edition, ये पहली बार कंडक्ट करवाया गया। This was the first edition of international quantum communication conclave. ये कहां हुआ? जब भी कोई चीज ऐसी इंटरनेशनली हो रही है, मैंने ये हिंट दिया था आपको, जब भी कोई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन या इंटरनेशनल इवेंट आता है इस देश के अंदर, मल्टीपल कंट्रीज से लोग आ रहे हैं और एक जगह रुक रहे हैं, तो लॉजिक लगाया करो, जयपुर, मुंबई, बैंगलोर नहीं होगा, भले ही एक टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड इवेंट है, बैंगलोर तब भी इसका आंसर नहीं होगा। इसका right answer is New Delhi is the right answer. New Delhi, New Delhi, New Delhi is the right answer. Yes, 36 launch हुई है, वो तो मैंने बता ही दिया आपको। New Delhi is the right answer, New Delhi is absolutely right. इसके बारे में थोड़ा पढ़ते हैं। इसमें ना सी डॉट लॉन्च हुआ है, ये मेथोडोलॉजी है। ये मेथोडोलॉजी क्या है? Centre for development of telematics. इसके अंदर होता क्या है, टेलीकॉम के अंदर नेटवर्क लिंक बना दिया जाएगा। कोई भी सिस्टम अगर फेलियर होता है, उस सिस्टम को संभालने के लिए दूसरा सिस्टम रेडी है। इसको बोलते हैं टेलीकॉम नेटवर्क लिंक, मतलब तारों से नहीं जुड़ी हुई, थ्रू, थ्रू सैटेलाइट्स आपका सिग्नल आ रहा है। जैसे फोन, आज के टाइम पे ये जो फोन की आपकी, अ, जो ये फोन का फीचर है, आप किसी को भी कॉल कर सकते हो, वो भी टेलीकॉम के ऊपर बेस्ड है। अच्छा, यूनियन कमीशन मिनिस्टर है कौन? अश्विनी वैष्णव, इंपॉर्टेंट है यार, अश्विनी वैष्णव का नाम लिख लो, करंट अफेयर्स के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है। Ashwini Vaishnaw is important. Union commission minister कौन है? Ashwini Vaishnaw is the right answer. New Delhi is the right answer. ठीक है, आगे चलें। The government extended the deadline. अभी अभी यार गवर्नमेंट ने ना एक रूल निकाला था कि थर्टी फर्स्ट, अभी तक क्या हो रहा था, इसको एक्सटेंड कर दिया है, बट अभी तक एक रूल था थर्टी फर्स्ट मार्च तक आप पैन आधार को लिंक कर सकते हो। थर्टी फर्स्ट मार्च तक आप पैन आधार को लिंक कर सकते हो। The government extended the deadline for PAN Aadhaar linking till when. But आपको पता है इंडियंस की आदत क्या है, हम हर हर समय काम करना है बिल्कुल लास्ट में। सिमिलरली लास्ट में लोग काम कर नहीं पाए और लोगों ने इतना सीरियसली लिया नहीं। बहुत सारे सीए, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, बहुत सारे ऑफिसर्स ने बताया भी, इसके बारे में वीडियोस भी बनाई, बट अभी लोगों ने किया नहीं, सब लोगों ने किया नहीं अभी तक। तो इसको एक्सटेंड करके जून थर्टीएथ तक कर दिया गया है।
इस डेडलाइन को एक्सटेंड करके जून थर्टीएथ तक ऑफिशियली कर दिया गया है। Indian government postpone the last date for linking to June thirtieth. The decision has been taken to allow extra time for tax payers. ठीक है, 51 करोड़ पैन कार्ड्स ऑलरेडी लिंक हो चुके हैं, बट हम और एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं कि और आधार कार्ड और पैन कार्ड लिंक हो जाएँ। ठीक है जी, आगे मूव ऑन करें। और ये मेघालय, अच्छा ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये बहुत करंट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स है, इसको जूम करता हूं। ये तीन, it is not mandatory for residents of Meghalaya, Assam and Jammu Kashmir, ये भी इंपॉर्टेंट है। It is not mandatory for Meghalaya, Assam and Jammu Kashmir. Meghalaya, Assam और जम्मू कश्मीर के रेजिडेंट्स के लिए ये चीज इंपॉर्टेंट नहीं है, उनको कुछ और रिजॉर्ट दिया जा रहा है, उनके लिए अभी के लिए ये स्पेस दी जा रही है कि जरूरी नहीं है, आपके लिए मैंडेटरी चीजें नहीं है। तो इन तीनों का नाम भी आपको पता होना चाहिए। ठीक है जी। Which team has won Women's Premier League 2023? Mumbai Capitals ने जीती है, मुंबई इंडियंस ने जीती है, दिल्ली कैपिटल्स रनर, रनर अप्स थे। ये मैं ऑलरेडी करवा चुका हूं, इसलिए मैं इसमें आगे बढ़ रहा हूं। विनर कौन है? विनर है मुंबई इंडियंस और रनर, रनर अप कौन है? Delhi Capitals is the runner up. आगे मूव ऑन करें, चलो मैन ऑफ द मैच भी पता होना चाहिए। Okay, emerging player of the season award India की, अ, यस्तिका भाटिया को मिला है। ऑरेंज कैप मिला है ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर मेग लैनिंग को। फिर, अ, back the most valuable player of the tournament मिला है हेली मैथ्यूज को। और man of, uh, man of the tournament, women of the tournament भी होना चाहिए, वो भी कहीं एक बार सर्च एक बार मैं करके बता दूँगा। मुंबई इंडियंस इसका बिल्कुल सही आंसर है, मुंबई इंडियंस सबका राइट आंसर था, बिल्कुल सही है। मुंबई इंडियंस बिल्कुल बिल्कुल सही है, इन्होंने विमेन प्रीमियर लीग को जीत लिया है। आगे मूव ऑन करें, आगे मूव ऑन करें। Which country has recently launched the national genome strategy? ये क्वेश्चंस अब देखो रिपीट, इतने बढ़िया बढ़िया करंट अफेयर्स हमने कर लिए, अब क्वेश्चंस रिपीट होना शुरू हो रहे हैं। ये अगर किसी ने मेरी कल वाली या परसों वाली लाइव क्लास अटेंड करी थी, उसके अंदर मैंने ये सेम बताया था जीनोम स्ट्रेटजी क्या होती है। भाई बायलैटरल ट्रेड्स मजबूत करने हैं, डेवलपमेंट करना है, genetic data program, data analytics, data is the future, data के ऊपर बहुत कुछ गेम खेला जा सकता है, डेटा के ऊपर डेटा को सेल किया जा सकता है, डेटा से बहुत कुछ आउटपुट निकाला जा सकता है। तो जेन, जेनेटिक डेटा प्रोग्राम्स जो है ना, जेनेटिक डेटा प्रोग्राम्स की इंप्लीमेंटेशन में नेशनल जीनोम स्ट्रेटजी लॉन्च हुई है, यूएई के अंदर लॉन्च हुई है। सी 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 सी, चलो सबको याद तो है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। सर यूपीएससी थोड़ा थोड़ी ना दे रहे हैं जो इतने टफ करवा रहे हो। ये टफ नहीं है प्यारे बच्चों, ये मार्च के करंट अफेयर्स हैं जो आपके मई अटेम्प्ट और जून अटेम्प्ट सीयूईटी का होने वाला है, उसके पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है। यूएई इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। Who has been selected as the new head of the new development bank? NDB का न्यू हेड कौन है? अच्छा, एनडीबी का जो ये न्यू हेड है ये फॉर्मर ब्राजीलियन प्रेसिडेंट भी रह चुकी हैं। अब मैंने आपको हिंट ऑलरेडी दे दिया। देखो अमिताभ कांत तो नीति आयोग के हैं, मार्कोस मेल है, दिल्मा रोसेफ इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। एनडीबी की न्यू हेड कौन है? दिल्मा रोसेफ, ये फॉर्मर ब्राजीलियन प्रेसिडेंट भी रह चुकी हैं। इनको अभी इनके, इनके खिलाफ कोई और खड़ा नहीं हुआ, ये एनडीबी की न्यू प्रेसिडेंट बन चुकी है। और मार्कोस त्रोहियो पहले थे हेड, इससे पहले भी पूछा जा सकता है, तो लिख लो Marcos, M A R C O S T R O H I O, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। मार्कोस त्रोहियो, मार्कोस त्रोहियो पहले थे, ये देखो मार्कोस प्रादो त्रोहियो ये पहले थे, ही वॉज अर्लियर, यहां लिख लो earlier, E A R L I E R, he was earlier the, he was earlier the head. अब उसको रिप्लेस कर दिया है दिल्मा रोजफ ने, और ये ब्राजीलियन की former prime, former president of Brazil already रह चुकी हैं, ठीक है जी। ब्रिक्स की फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, ब्रा-, Brazil, Russia, India, China and South Africa, ठीक है। 2015 में लॉन्च हुई थी, शंघाई में इसका हेडक्वार्टर है। ब्रिक्स बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? शंघाई चाइना के अंदर, ये भी आपको पता होना चाहिए। ब्रिक्स बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? शंघाई चाइना के अंदर। चलो, अंडर प्रोजेक्ट अक्षतीर, Akashteer, Akashteer ministry of defence has entered into government with which organisation? Akashteer क्या है? आकाशतीर बेसिकली यार अपना गवर्नमेंट ना ऐसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ, एक गवर्नमेंट ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस के साथ क्या करती है, अग्रीमेंट में घुसती है। क्या करने के लिए? अपनी डिफेंस पावर को मजबूत करने के लिए, अपनी डिफेंस कैपेबिलिटीज को मजबूत करने के लिए, ठीक है जी। तो प्रोजेक्ट आकाश तीर किसके साथ, किसके अंडर, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में किसके साथ प्रो-, प्रोजेक्ट आकाश तीर हो रहा है? जल्दी से बता दो भाई, जल्दी से बता दो। डीआरडीओ, डिफेंस रिसर्च, डीआरडीओ की फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए सबको, defence research and development organisation, defence research and development organisation, ठीक है जी। बीईएल क्या है? Bharat electronics limited. एनएसआईएल क्या है? एनएसआईएल। ये इतनी इंपॉर्टेंट है सारी के सारी शॉर्ट फॉर्म्स, ये आपके पास एग्जाम में आएंगी, ये आपके पास एग्जाम में आएंगी। यस, अ, उस केस में अगर आपने फर्स्ट अप्रैल से तैयारी स्टार्ट करनी है ना, तो मैं फरवरी मार्च अप्रैल के पूरे के पूरे करंट अफेयर्स करवा दूंगा, उसकी आप बिल्कुल भी टेंशन ना लो, बिल्कुल टेंशन ना लो। Under project Akashteer the ministry of defence has entered into a contract with, right answer इसका होना चाहिए बीईएल के साथ कॉन्ट्रैक्ट में घुसी है। A is the right answer प्यारे बच्चों, बीईएल। आप सबके, अ, ये देखो एनडीबी की फुल फॉर्म यहाँ पे दी हुई है, न्यू डेवलपमेंट बैंक। एनडीबी साथ में एक न्यू डेवलपमेंट बैंक है। BEL is the right answer, BEL is absolutely right, ठीक है जी। डिफेंस मिनिस्ट्री ने 5400 करोड़ का प्रोजेक्ट बीईएल के साथ साइन किया है उसकी कंट्री की डिफेंस कैपेबिलिटीज को बढ़ाने के लिए, ठीक है। Who has been appointed as the first chief of NASA's Moon to Mars program? बहुत इंटरेस्टिंग है यार, ये बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और इसके अंदर होने क्या वाला है देखो। मून टू मार्स का मतलब बताऊं क्या है? वो ना लाइफ ढूंढ रहे हैं और कंटेनमेंट ढूंढ रहे हैं, मतलब बेसिकली वो ढूंढना चाह रहे हैं ह्यूमन एक्टिविटीज हो रही हैं वहां पे या नहीं हो रही, ह्यूमन एक्टिविटीज क्या पॉसिबल है, इतने हमारे पास न्यूट्रिएंट्स, इतना हमारे पास बेस वहां पे अवेलेबल है या नहीं है। मून के अंदर ह्यूमन एक्टिविटीज ढूंढ रहे हैं, मार्स के अंदर ह्यूमन एक्टिविटीज ढूंढ रहे हैं। तो first chief of NASA moon to Mars programme किसको, किसको बताया गया, जल्दी से बता दो। कोई बात नहीं यार, बहुत सारे देखो, बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो यहाँ पे बोल रहे होंगे सर हमें तो समझ ही नहीं आ रहा, इतना डिफिकल्ट क्वेश्चन लग रहे हैं। आपने अभी तक प्रिपरेशन या तो स्टार्ट करी नहीं है, आप होपलेस बिल्कुल मत हो।
होपलेस बिल्कुल मत हो, ऐसे क्वेश्चन अगर नहीं आते तो अब आने शुरू हो जाएंगे। नासा के मून टू मार्स प्रोग्राम के हेड है Amit Kshatriya. Amit Kshatriya, D for Delhi is absolutely absolutely right. Amit Kshatriya बिल्कुल सही है। Indian American software and robotics engineer has been appointed NASA's moon to Mars program. ये क्या होना चाहिए? ये बेसिकली एजेंसी का काम है human exploitation activities. Basically human exploration मतलब वहां पे ह्यूमन लाइफ एग्जिस्ट कर सकती है या नहीं कर सकती। तो यहाँ पे इन्होंने ऑलरेडी मून पे और मार्स पे ह्यूमन एलिमेंट्स ढूंढना शुरू कर दिया है अमित क्षत्रिय। इसलिए ये न्यूज में क्योंकि ये इंडियन ओरिजिन के है, Indian American software and robotics engineer है Amit Kshatriya. Right answer is Amit Kshatriya, इसका बिल्कुल सही आंसर है। New CEO of Hero MotoCorp. Hero MotoCorp आपको पता है पहले हीरो होंडा हुआ करती थी, फिर ये मर्जर टूट गया, अब हीरो मोटोकॉर्प होती है। तो नए CEO who has been appointed as the new CEO of Hero MotoCorp, जल्दी से बता दो new CEO of Hero MotoCorp कौन है? Right answer is Mahesh Sinha, Ayaz Ahmed, Ajay Kumar या निरंजन गुप्ता। ओके, मई वन, ये मई वन 2023, ओके ये मई वन 2023, फर्स्ट मई 2023 से अपनी पोजीशन हेल्ड करेंगे, मतलब फर्स्ट मई 2023 से ये पोजीशन अपनी होल्ड करेंगे मई से। अभी अपॉइंट हो चुके हैं बट इन्होंने सीट अभी संभाली नहीं है, बट ये सीट संभालेंगे। Currently he is the CFO of Hero MotoCorp, currently he is the CFO of Hero Hero MotoCorp and he will assume the responsibility of CEO from first April 2023। Right answer is Niranjan Gupta यार, ऑसम ऑसम ऑसम, बहुत बढ़िया, सबका राइट आंसर आना शुरू हुआ है। निरंजन गुप्ता इसका बिल्कुल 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 सही आंसर है। Niranjan Gupta A is absolutely right. Niranjan Gupta इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है जी, आगे आ जाएं। Who has been selected as the next leader of the Scottish National Party? Scotland की कैपिटल आपको पता होनी चाहिए और फर्स्ट मिनिस्टर ऑफ स्कॉटलैंड कौन है? निकोला स्टर्जन, लिख लो, Nicola Sturgeon is the first is the first minister of Scotland. Scotland is the second largest country of United Kingdom. Scotland की कैपिटल है Edinburgh. Edinburgh is the capital of Scotland. ठीक है जी, Edinburgh is capital of Scotland. Edin और स्कॉटलैंड की करेंसी क्या है? Pound sterling. Pound sterling is the currency of is the currency of Scotland. Scotland के बारे में मैंने सब बता दिया आपको। निकोला स्टर्जन इसके फर्स्ट मिनिस्टर हैं, एडिनबर्ग इसकी कैपिटल है, पाउंड स्टर्लिंग इसका क्या है? पाउंड स्टर्लिंग इसका करेंसी है। यहां पे मैं लिख देता हूं currency, C U R R E N C E, currency लिख देता हूं। ठीक है जी, करेंसी आ गया, करेंसी बताओ भाई, who has been elected? Elected कौन है जी? इलेक्टेड कौन है जल्दी से बता दो। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। Right answer is, right answer is Humza Yousaf, B for Bombay. Humza Yousaf इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है जी। हमजा यूसुफ को स्कॉटिश नेशनल पार्टी का नया बना दिया गया है हेड। ये 37 ईयर ओल्ड पाकिस्तान बॉर्न हमजा हैं जो सेमी ऑटोनोमस गवर्नमेंट के ऑलरेडी हेड हैं और इनको स्कॉटिश पार्लियामेंट में अब अप्रूवल मिल चुका है। Right answer is Humza Yousaf is absolutely right. Good. In which stadium IPL 2023 की ओपनिंग कहां हुई थी? अहमदाबाद में हुई थी।
अहमदाबाद में कंडक्ट करवाई गई थी। अहमदाबाद में कौन सा स्टेडियम है? हमारे नरेंद्र मोदी जी के नाम पे स्टेडियम है। B is the right answer. अच्छा, ये कौन सा आईपीएल है? 16 एडिशन ऑफ आईपीएल है, ये भी पता होना चाहिए। सिक्सटीन्थ आईपीएल कंडक्ट करवाया जा रहा है। ये कौन सा आईपीएल है? सिक्सटीन्थ आईपीएल है। Who has become the new chief justice of Chhattisgarh High Court? ये इतना रेलेवेंट क्वेश्चन है नहीं, इसको अभी के लिए स्किप करते हैं। थोड़ा सा डिफरेंट है, थोड़ा सा डिफिकल्ट है, थोड़ा सा स्पेसिफिक है, क्योंकि यार छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट का जस्टिस कौन बन गया है नया। वैसे तो बहुत सारे हाई कोर्ट्स है, अगर आप हर किसी का लर्न करने लग जाओगे थोड़ा सा कंफ्यूजन में आप पढ़ सकते हो, ये मत करना। देखते हैं new chief of justice, new chief justice of Chhattisgarh High Court, right answer is Justice Ramesh Sinha. A for Ahmedabad is absolutely right. Justice Ramesh Sinha, इसका बिल्कुल yes Tula, yes yes yes, right answer is Justice Ramesh Sinha has taken the oath of new chief justice of Chhattisgarh High Court. Right answer is A, बिल्कुल सही है। Which states 100% railway electrification किसने अचीव कर लिया है? बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट। 100% रेल, रेलवे इलेक्ट्रिफिकेशन, आपको पता है ना रेलवे को इलेक्ट्रीफाई कैसे किया जा सकता है? रेलवे दो तरीके से चलती है, या तो कोल से चलेगी, कोल को बंद करके, या आपकी रेलवे चलती है, अ, इलेक्ट्रिसिटी से। ऊपर रेलवे लाइंस लगी होती है और वो उससे रेलवे का जो रेलवे चिपकी भी होती है उससे, यस और नो। तो 100% इलेक्ट्रिफिकेशन वर्क कहां जाके एस्टैब्लिश हो गया, ये क्वेश्चन पूछना चाह रहा है, जल्दी से बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा। बहुत बढ़िया, सी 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 हरियाणा, ये मैं करवा चुका हूं कल वाले क्वेश्चन, कल वाली क्लास में भी आपने ये पढ़ा होगा question. Haryana is the right answer यार, बहुत बढ़िया, awesome awesome awesome. Right answer is 100% railway electrification work कहां हुआ है? हरियाणा के अंदर हुआ है। सी इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। Railway electrification and Haryana has become 100%। Railway minister कौन है? अश्विनी वैष्णव, ये पता होना चाहिए रेलवे मिनिस्टर कौन है। हरियाणा के प्राइम मिनिस्टर कौन है? हरियाणा के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी। नहीं नहीं नहीं, थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही है ये। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी है, congratulated Haryana. Pandit Deendayal Upadhyay is the first person division of Indian Railways. Okay, Pandit Deendayal Upadhyay division, ये पहला डिवीजन है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये करंट अफेयर्स के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। क्या? पंडित दीनदयाल उपाध्याय डिवीजन रिस्पॉन्सिबल है जिसने यार 100% रेलवे इलेक्ट्रिफिकेशन कर लिया है इंडिया के अंदर, ये हरियाणा के अंदर। ये देख सकते हो आप, ये देखें, ये देखें, ये किस तरह से इलेक्ट्रिफिकेशन हो रहा है। ये लाइनों से कनेक्ट किया जा रहा है ताकि इलेक्ट्रिसिटी पास थ्रू करे और पूरी रेल चल पाए। ये समझ पा रहे हो इलेक्ट्रिफिकेशन का मतलब क्या होता है? ये इलेक्ट्रीफाई किया जा रहा है। यहाँ पे अब कोल नहीं, यहाँ पे को, कोल नहीं जलेगा। और इसका इंजन देखो कितना छोटा है, सबसे पहले यहीं पे डब्बा स्टार्ट हो गया, ये देखो इलेक्ट्रिसिटी लगी हुई है। लॉजिक समझ गए मेरी बात? Manohar Lal Khattar, Haryana, very good. National maritime week starting, national maritime कब से स्टार्ट हो रहा है? मार्च का करंट अफेयर्स है ये, थर्टीएथ मार्च इसका राइट आंसर है। नेशनल मरीटाइम वीक कब से स्टार्ट हो रहा है? इसमें क्या होता है यार, आ, स्टार्ट हो रहा है थर्टीएथ अप्रैल से, बट नेशनल मरीटाइम हमेशा सेलिब्रेट किया जाता है अप्रैल फिफ्थ को। नेशनल मरीटाइम वीक स्टार्ट हो जाता है, ये देखो दो डिफरेंट डिफरेंट चीजें हैं। एक तो मरीटाइम डे कब होता है? नेशनल मरीटाइम डे होता है फिफ्थ ऑफ अप्रैल को, जो कि कल जा चुका है। कल नेशनल मरीटाइम डे था।
But national maritime week start होता है मार्च थर्टीएथ से। पीएम मोदी जी ने अनाउंस किया है और क्या डेवलपमेंट क्या होने चाहिए, मरीटाइम को कैसे हम स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, ये इस पर्टिकुलर इवेंट में बात हुई है। आगे मूव ऑन करें। टाटा पावर ने एमडी और सीईओ किसको रीअपॉइंट किया है? बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, लाजवाब question, interesting question. Tata power ने अपना एमडी और सीईओ किसको रीअपॉइंट किया है, ये ये क्वेश्चन पूछना चाहता है। बताओ भाई राइट आंसर क्या होगा इसका? Awesome. Tata Tata Power has reappointed Praveer Sinha, Ajay Singh, Vijay Mohite या अजय बांगा। ये अभी रिसेंटली न्यूज में आया है और ये थर्टीएथ अप्रैल से बेसिकली इनका इफेक्ट यार शुरू हो चुका है मई वन से लेकर थर्टीएथ अप्रैल 2027 तक। चार साल का इन्होंने टेन्योर स्पेंड करना है, ठीक है, चार साल का ये टेन्योर स्पेंड करेंगे। मई वन से ये अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी अज्यूम करने वाले हैं, मई वन से ये अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी अज्यूम करने वाले हैं। एक मिनट, चार्ट चली गई क्या, क्या हो गया? हाँ, मई वन से अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी अज्यूम करने वाले हैं। Praveer Sinha is absolutely absolutely right. A इसका बिल्कुल सही है यार, A A right answer is Praveer Sinha, ये है Praveer Sinha. Till then MD and CEO of Tata Power, ये मई वन से लेकर अप्रैल थर्टी 2027 तक अपना एमडी और सीईओ की सीईओ की रिस्पॉन्सिबिलिटी संभालेंगे। A is absolutely absolutely right, no problem at all. A बिल्कुल सही है जी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Praveer Sinha, A is absolutely right. आगे चलें। Which bank has recently issued its first electronic bank guarantee? किस बैंक ने अभी रिसेंटली अपनी इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी, मतलब आपको आने की जरूरत नहीं है, हम आपकी सहायता करेंगे। किस बैंक ने यह श्योरिटी दे दी है? बस आप हमें फोन करो, सारा काम आपका ऑनलाइन हो जाएगा, आपको बैंक में फिजिकली आने की जरूरत ही नहीं है। Right answer is Yes Bank, Yes Bank, Yes Bank. A बहुत सारे स्टूडेंट्स का बिल्कुल सही था। राइट आंसर is, ये सिक्स मंथ्स के करंट अफेयर्स हैं। आर एस श्रीवास्तव, अभी तो हम मार्च में है, इससे पहले अगर मैं अक्टूबर नवंबर में जाऊंगा तो और मजा आएगा आपको, और मजा आता रहेगा, बहुत बढ़िया है। अभी पांच सिक्स मंथ्स के आप एक्सपेक्ट करके चल सकते हो। येस बैंक इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। Yes Bank, Yes Bank, Yes Bank. D Harsh के लिए तालियां यार, हर्ष ने बिल्कुल सही आंसर दिया। और किस किसने? बस अभी तक एक हर्ष ही ऐसा है, बहुत बढ़िया। सिर्फ और सिर्फ एक हर्ष और ज़ॉम्बी करके एक है, नॉन प्लेस करके एक, एक सिर्फ हर्ष ही ऐसा है और दो तीन स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने सही आंसर दिया है। इन्होंने ई गवर्नेंस सर्विसेज लिमिटेड के साथ टाई अप किया है और इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी, ईबीजी बोलते हैं इसको, इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी। इसका मतलब डिजिटल स्टैम्प, डिजिटल सिग्नेचर सब हो जाएगा, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, कहीं आने की जरूरत नहीं है, सारा काम आपका डिजिटली हो जाएगा। ठीक है जी। Current CEO of Yes Bank कौन है? प्रशांत कुमार। लिख लो, CEO, CEO of Yes Bank is Prashant Kumar. Prashant Kumar is the current CEO of National Yes Bank. Right answer is, right answer जल्दी लिख दो यार, right answer is Yes Bank is the right answer. आगे मूव ऑन करें। In which city the SCO National Security Advisors meeting will be held? कौन से सिटी, कौन से सिटी में हेल्ड की जाएगी, जल्दी से बता दो।
In which city the SCO National Security Advisors meeting be held? देखो यार, ये भी नेशनल सिक्योरिटी से ज्यादा रिलेटेड है ना। यस, कंप्लीट हो जाएगा श्रेया। जितने मैं लेवल के आपको क्वेश्चंस करवा रहा हूं, आप मैं गारंटी बता रहा हूं आपको बहुत अच्छा लगेगा। आपको कोई भी आंसर ऐसे अनअटेम्प्टेड नहीं जाएगा, ये मैं आपको श्योरिटी देता हूं। बहुत मजा आएगा जी। आदित्य, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक कमेंट सेक्शन में है, एक बार प्लीज वहां पे टेलीग्राम पे कनेक्ट कर लो, उसको ज्वाइन कर लो, वहां पे सारी लाइव क्लासेस की नोटिफिकेशन आती रहती है। इसके बाद मेरी टेन एम लाइव क्लास है, उसको सारे जुड़ जाना। टेन एम मेरी इसके बाद लाइव क्लास है। कौन सी सिटी में SCO national security advisers meeting को हेल्ड किया गया? Right answer is New Delhi. यार बीजिंग में क्यों held national security adviser? SCO का मतलब होता है शंघाई कॉपरेशन। एससीओ का मतलब समझ लो सारे, एससीओ का मतलब है शंघाई। शंघाई कहां पे होता है? चाइना में। Shanghai cooperation organisation, Shanghai cooperation organisation, ठीक है जी, is being organised in New Delhi. Perfect perfect perfect, New Delhi इसका सही आंसर है। Who is the vice president? अभी अभी नया वाइस प्रेसिडेंट आईबीए का बना है, इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन। चलो जल्दी से आ जाओ, last three questions, last three question जल्दी से आ जाओ। रिसेंटली इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन के नए वाइस प्रेसिडेंट बने हैं, उनका नाम क्या है? बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया लिख लो। बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के ये ऑलरेडी चीफ रह चुके हैं, कितनी अच्छी बात है। एक इंडियन जाके आईबीए का चीफ बन रहा है, वाइस प्रेसिडेंट बन रहा है, सॉरी चीफ नहीं वाइस प्रेसिडेंट बन रहा है, कितनी अच्छी बात है। अच्छा, बीएफआई की फुल फॉर्म क्या होती है? Boxing federation of India, boxing federation of India. Boxing federation of India के ये ऑलरेडी चीफ, चीफ रह चुके हैं। Right answer is Ajay Singh. एक स्टूडेंट लिख रहे हैं मैरी कॉम, मैरी कॉम नहीं है यार, प्लेयर्स ऐसे वाइस प्रेसिडेंट और चीफ नहीं बनते। प्लेयर्स कभी भी, जैसे मैरी कॉम तो एक बहुत बड़ी प्लेयर है बॉक्सिंग की, वो कभी भी वाइस प्रेसिडेंट या चीफ नहीं बनेगी unless and until she has gained a lot of experience in the management sector. ये तो मैनेजमेंट का रूल है ना, ये तो मैनेजमेंट का खेल है। बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के चीफ हैं अजय सिंह, उनको नया vice president of IBA launch कर दिया गया है, ठीक है जी। अजय सिंह का अपॉइंटमेंट कंफर्म हुआ है आईबीए बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा। Right answer is Ajay Singh, इसका बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है। आगे मूव ऑन करें, चलो। In which state World Bank ने, अच्छा वर्ल्ड बैंक जब भी किसी स्टेट को यार कोई ना कोई कारण की वजह से अगर लोन देगी तो वो हिट हो जाएगा। वर्ल्ड बैंक अगर किसी भी स्टेट को किसी भी कारण से लोन देती है तो वो न्यूज में आ जाता है, हमेशा न्यूज में आता है। तो cleaning drinking water, clean drinking water की फैसिलिटीज प्रोवाइड करने के लिए वर्ल्ड बैंक ने एक लोन दिया है, कितने का? 363 डॉलर्स का, यूएस 363 डॉलर्स का लोन दिया है, सॉरी मिलियन डॉलर्स का, मैं तो, मैं तो ऐसे बोल रहा हूं कि तीन सौ तिरसठ डॉलर का लोन दे दिया, तीन सौ तिरसठ मिलियन डॉलर्स का लोन दिया है ताकि क्लीन ड्रिंकिंग वाटर मौजूद हो सके स्टेट में। वर्ल्ड बैंक ने लोन दिया, किसको दिया जी? बिहार को। ओके, बिहार को नहीं दिया, उत्तर प्रदेश को नहीं दिया, कर्नाटका को दिया है। देखो यार, क्लीन ड्रिंकिंग वाटर, एजुकेशन, ऐसे नोबल इश्यूज के ऊपर सबका सेहत अच्छी होनी चाहिए, ऐसे नोबल इश्यूज के ऊपर south Indian south Indian state ज्यादा काम करते हैं। लॉजिक लगाया करो थोड़ा सा, अगर आंसर नहीं भी पता कोई प्रॉब्लम नहीं है। उत्तर प्रदेश और बिहार तो बिल्कुल नहीं हो सकते, क्लीन ड्रिंकिंग वाटर तो उनका जो एजेंडा है उसके अंदर इशू बहुत लास्ट में आता है। Right answer is D is the right answer. Logic समझ आया? Karnataka, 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 good. World Bank has approved a loan of US 363 million for supply of clean drinking water from taps to 2 million rural households in Karnataka. ठीक है जी, अब ये बोलना चाह रहे हैं सेवन स्टेट बैंक, ये वर्ल्ड बैंक की स्टेटमेंट है, 77% कर्नाटका का एरिया या तो एरिड है या सेमी एरिड है, तो शॉर्टेज हो जाती है ग्राउंड वाटर की, ग्राउंड वाटर ही नहीं है, इसलिए क्वालिटी ऑफ वाटर खराब होती जा रही है, दिन पर दिन बदतर से बदतर होती जा रही है। वर्ल्ड बैंक कहां एस्टैब्लिश हुई? 1944 में, और उन्होंने बोला कोई बात नहीं, हम 363 मिलियन डॉलर्स हेल्प करेंगे, 363 मिलियन डॉलर्स देके किसको? कर्नाटका को, ताकि वो फ्रेश वाटर अपने लोगों तक पहुंचा सके। चलो last question for today, who has been awarded governor of the year 2023 by the International Publication Central Banking? यार आरबीआई के गवर्नर की ये बात कर रहे हैं, आरबीआई के गवर्नर की ये बात कर रहे हैं। स्पेंसर, बिहार होता तो मालूम पड़ जाता, बट ऐसा नहीं है। ओके जी, स्पेंसर अपना ही लोकल, लोकल नॉलेज लगा रहे हैं इसमें कि सर बिहार का तो मैं हूं, अगर बिहार में होता तो मैं आराम से बता देता, बिहार में हुआ ही नहीं ये चीज। चलो, किसको गवर्नर ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया जा रहा है? गवर्नर ऑफ द ईयर 2023, एक यार आरबीआई का एक ही गवर्नर है, उनको ही दिया जाएगा और किसको ही दिया जाएगा? और इंटरनेशनल पब्लिकेशन सेंट्रल बैंकिंग ये क्या बोलेगी? रघुराजम, रघुराम राजन को दे दो, मतलब एक्स आरबीआई गवर्नर को अब दे दो। ना ना ना, ये तो भाई जो करंट में होंगे उनको अवार्ड देगी ना, उन, उनकी खातिरदारी करेगी, उनको अवार्ड देगी, उनको एक्नॉलेज करेगी, उनके काम को बढ़ावा देगी। ये हर एक ऑर्गेनाइजेशन करेगी यार। पुरानों को कौन याद रखता है, नए व्यक्तियों को याद रखते हैं लोग। अर्जित पटेल भी पुराने हैं, रघुराम राजन, ये दोनों तो यार आरबीआई के गवर्नर रह चुके हैं। राइट आंसर है Shaktikanta Das, governor of the RBI has been named governor of the year by international publication. Das is the governor of RBI since December 2018. He is an economist. ये रियलिटी में इकोनॉमिस्ट है और इन्होंने Saint Stephen's University of Delhi से पास आउट किया है। शक्तिकांता दास डीयू के एलुमनाई हैं, डीयू के एलुमनाई हैं, सेंट स्टीफेंस से इन्होंने इकोनॉमिक्स ऑनर्स परस्यू करी है। ठीक है जी, आज की लाइव क्लास इतनी रखते हैं। एक बार मैं नोटिफिकेशंस के लिए आपके पास बता दूं, टेलीग्राम ग्रुप सारे ज्वाइन कर लो, सारी क्लासेस का notification absolutely free of cost Telegram group है, कमेंट सेक्शन में मैं लिंक डाल देता हूं, जल्दी से टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो। ये लो भाई, टेलीग्राम ग्रुप पे जल्दी ज्वाइन कर लो, वहां पे सारी लाइव क्लासेस की नोटिफिकेशन आपके पास आती रहती हैं। ये लो, ये रहा टेलीग्राम का ग्रुप, मैं कमेंट सेक्शन में भी पिन कर रहा हूं ताकि आपके पास सारी नोटिफिकेशन आती रहे रेगुलर। अब टेन एम मेरी जो लाइव क्लास है, जैसी वो लाइव क्लास स्टार्ट होती है, सारी क्लासेस की नोटिफिकेशन आपके पास टेलीग्राम ग्रुप पे आ जाएगी। ये मैंने आपको पिन कर दिया, ये लो जी, ये पिन कर दिया, ये लो जी पिन कर दिया, ये रिप्लेस पिन। लो जी सबको समझ आ गया, पिन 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 पिन। आज की लाइव क्लास इतनी रखते हैं। Thank you so much everyone for joining in, all the very best, take care, जल्दी मिलते हैं। All the very best, all the best, all the best everyone, all the best.